हेलो एवरीवन, तो ये देखिए कितनी शानदार तहरी बनकर के तैयार हुई है। मुंह में आ गया ना पानी। और बनाना बेहद ही आसान है, इसे झटपट से बना सकते हैं। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है दो कटोरी चावल और एक कटोरी दाल। दाल आप कोई भी ले लेना। और यहाँ पे टमाटर, अदरक और हरी मिर्च, मटर और साथ में धनिया की पत्तियाँ जो कि बहुत ज़रूरी होती हैं। साथ में ऐड किया है सोया चंक्स, जिसको पहले से ही सो करके रख लिया है। तो मैंने कुकर को चढ़ा दिया है गैस पर और इसमें ऐड कर देते हैं ऑयल। साथ में ऐड कर रहे हैं जीरा। तो मैंने तो मस्टर्ड ऑयल ऐड किया है, आपको जो ऑयल पसंद हो ना आप उसे ऐड कर लेना। और यहाँ पे मैंने जो सोया चंक्स को पहले से भिगो के रखे थे ना, इसको हम इसी में ऐड कर देते हैं और इसको हल्का गुलाबी होने तक भून लेते हैं। जब कभी-कभी दाल चावल बनाने का मन ना करे ना, तो आप इसको ट्राई करना, आपको बहुत ही शानदार लगेगा। और बनाना बहुत ही आसान है क्योंकि ये झटपट से बन करके तैयार हो जाता है। और इसमें आप जितनी सारी वेजी डालना चाहो वो भी डाल सकते हो। मैंने तो कुछ ही वेजी डाली है, अगर आपको जो भी पसंद हो उस वेजी को भी इसमें आप ऐड कर सकते हो। तो यहाँ सोया चंक्स हो गए हैं गुलाबी, तो इसे हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में। ये देखिए। और अब हम इसमें डालते हैं जीरा और हींग। मेरी आवाज़ थोड़ी सी ख़राब है तो इस चीज़ को मत ध्यान देना। और यहाँ पर ऐड कर दिया है मैंने हींग को भी। और यहाँ पे जो दाल चावल मैंने धो करके रखे थे ना, इसको भी हम ऐड कर देते हैं। इसे मैंने दो तीन पानी से धो लिया था अच्छे से, तो इसको भी हम इसमें ऐड कर देते हैं और इसे हम भून लेते हैं। इस समय जो फ्लेम रहेगी ना वो मीडियम रखना, ताकि ये चावल और जो दाल हमने ऐड किए ना वो अच्छे से भुन जाए। ज़्यादा नहीं भुनना है, पर हाँ अच्छे से भुन जाने चाहिए। पाँच मिनट तो कम से कम भुन ही लेना चाहिए इसे। और यहाँ पे मैंने जो कट करके रखे थे टमाटर, हरी मिर्च और अदरक, उसको भी हम इसी में ऐड कर देते हैं। इसको भी अच्छे से हम मिक्स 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 कर लेते हैं। तो इसे तब तक मिक्स करेंगे, मतलब पकाएंगे ना, जब तक कि जैसे टमाटर एकदम सॉफ्ट से हो जाएंगे। ये देखिए कुछ इस तरीके से मिला लेते हैं इसको भी अच्छे से। और फ्लेम इस समय भी हम स्लो ही रखेंगे। साथ में ऐड कर देंगे इसमें हल्दी। हल्दी पाउडर आधी स्पून भर करके डाली है मैंने। आप मेज़र जो दाल चावल का है ना, किसी बॉल से करना, एकदम परफेक्ट बन करके तैयार हो जाएगी। और साथ में ऐड करने वाले हैं मैजिक, जिसे कहते हैं मैगी का मैजिक मसाला, जिससे कि तहरी का स्वाद बहुत ही शानदार हो जाता है। मुझे मैजिक मसाला जो है मैगी का है ना, वो बहुत ही उसका फ्लेवर अच्छा लगता है, इसलिए मैं इसे ज़रूर ऐड कर सकती हूँ, करती हूँ। अगर आपको अगर गर्म मसाला ऐड करना हो तो आप उसे ऐड कर लेना, उससे भी इसका स्वाद उतना ही अच्छा आने वाला है। और इस सबको भी हम मिक्स मिक्स कर लेते हैं अच्छे से। ये देखिए कुछ इस तरीके से। और थोड़ी देर इसको भून लेते हैं ताकि जितने मसाले हैं ना वो पूरे तरीके से इसमें आ, मतलब एकदम अच्छे से ऑब्जॉर्व हो जाए। ये देखिए कुछ इस तरीके से।
ये देखिए, अब इसे लगने लगे ना शानदार एकदम से, और टमाटर धीरे धीरे करके सॉफ्ट होने लगे हैं। तो इसको हम और अच्छे से भून लेते हैं थोड़ी देर, और फ्लेम इस समय भी हम मीडियम ही रखेंगे। और हमने पहले से ही ना लहसुन को छील करके रख दिया था, तो इसको भी हम इसमें छील करके और कूट करके रखा था, तो इसको भी हम इसमें ऐड कर देते हैं। इससे जो है इसका स्वाद बहुत ही टेस्टी आ जाता है। अगर आप लास्ट में मतलब इसमें अदरक डालो और इसको भी डाल के भून लो ना, तो इसका स्वाद एकदम जैसे आप भंडारा वगैरह में खाते हो ना तहरी, बिल्कुल वैसा ही लगने वाला है, बिल्कुल वैसा ही लगता है। और हलवाई लोग इसी तरीके से बनाते हैं। ये देखिए कुछ इस तरीके से अच्छे से हम भून लेते हैं। यहाँ पर ये अच्छे से भुन गया है, तो इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। तो हमने दो कप चावल और एक कप दाल ली थी, तो यहाँ पे हम चार कप भर करके पानी ऐड कर देंगे। देखिए कुछ इस तरीके से। और जो हमने पहले से भून करके रखा था ना सोया चंक्स और हरी मटर, इनको भी हम इसी में ऐड कर देते हैं। स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे नमक, ये देखिए आधी स्पून भरकर, और इसको भी हम मिक्स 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 कर लेंगे। अब इस समय हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसके ऊपर थोड़ी सी धनिया पत्ती डाल देंगे, इससे इसका स्वाद और भी बेहतरीन हो जाएगा। और बस इसके बाद हम लगा देंगे तीन सीटी, वो भी हाई फ्लेम पे, क्योंकि सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं, तो हम हाई फ्लेम पे तीन सीटी लगा देंगे। ये देखिए, और साथ में जब आप तहरी खाओ ना तो पापड़ बहुत अच्छे लगते हैं, वो भी आलू वाले, तो मैंने यहाँ पे उसको भी तल लिया है क्योंकि मुझे इसका स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। और वैसे तो होली में ही ये सब मिलते हैं, लेकिन मेरे पास रखे हुए थे तो मैंने इसको भी छान लिया साथ में। और ये देखिए कितनी शानदार तहरी बनकर के तैयार हुई है। और इन्होंने लाया था कचौड़ी और दम आलू प्रसाद का ही, तो मैंने कहा चलो इससे भी खा लेंगे। तो देखिए लग रही है ना एकदम यमी और टेस्टी, देसी घी इस पर ऐड कर दिया है मैंने, और बहुत ही शानदार बन करके तैयार हुई। और बनाना देखिए कितना आसान था ना, झटपट से बन करके तैयार हो गई। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करना। अगर आप यूट्यूब से देख रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, फेसबुक पर हो तो फॉलो करना। Bye bye.